आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ तो आप रहे चार विकलब दिये गए जिसमें पहला है 24 दूसरा विकलब है 37 तीसा विकलब है 45 और चौता विकलब है हमारा चपड़ तो हमारे पास दो सिंख्या वो लिख लेते हैं 13, ανupat, 5, समानुपat, 32, अनुपAt, बर्षंचे ने तो हमारे पर्षंचे ने एक जगए ऐसी सिंख्या लिखनी है ताकि हमारे इन पहली दो सिंख्या उमें और यहां अन्तिन जो यह दो संख्या है इनके मद्या का जो समंद है वो हमारा एक जैसा होना चाहिए तो इसके लिए हम क्या करते हैं पहले इन दोनों संख्यां के मद्या है समंद है वो क्या है तो हम देखो भई तेरा में से जो पहली संख्या है उसमें से यदि हम आठ गटाते हैं तो हमारे पास प्राप्त होता है जो कि हमारी दूसरी संख्या है इसी तरह फिर यही समंद यहां लागू करेंगे हम तो यहां हमारी संख्या है बत्तिस बत्तिस में से हम यदि आठ यहां गटाएंगे तो हमें परप्त होता है 24 तो यहां हमारे परसंची ने उसकी जगाई है थे हम 24 लिखते हैं तो मारा इन दुनों में जो समंद है संख्यों में वो समान रहते है क्योंकि यहां भी 8 गटाया जबता है और यहां भी 8 गटाने पर दूसरी संख्या तुमारा उत्तर हुगा विकलप नंबार एक चोवीश दन्यावाद्श।